Hi everyone, welcome to my channel. आज हमारे पास ये LED Voltmeter है, जो कि बेसिकली बैटरीज़ के वोल्ट को ट्रैक करने के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों, वैसे तो हम बैटरीज़ की वोल्ट को मेज़र करने के लिए मल्टीमीटर का भी उपयोग करते हैं। इसकी जो नोब है उसको हम वोल्ट की तरफ स्विच करते हैं और सिंपली हम जो प्लस वाला रेड वाला नोब होता है उसको प्लस की तरफ करते हैं और जो ब्लैक वाला होता है उसको माइनस की तरफ करते हैं, तो ये बैटरी की वोल्ट को बताता है। जैसे कि इसमें बता रहा फोर पॉइंट थ्री वन वोल्ट। तो अगर हम मल्टीमीटर से ही वोल्ट को मेज़र कर सकते हैं तो इस प्रोडक्ट को यूज़ करने का क्या मतलब बनता है? तो दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट है वोल्ट मीटर जो है, ये एक्चुअली मेज़र तो करता ही है, बट रियल टाइम में उसको ट्रैक करने के भी काम आता है, क्योंकि जो बैटरी होता है आ, उसकी वोल्टेज कम ज़्यादा होती रहती है। जैसे वो चार्ज होता है, अगर 12 वोल्ट की बैटरी है वो चार्ज होगी तो उसका जो वोल्टेज है बारह पॉइंट एट थ्री या उस बैटरी टू बैटरी डिफ़र होता है, वो उसके अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है और जैसे ही वो डिस्चार्ज होती है वो 11 वोल्ट तक आ जाता है। तो उस हिसाब से हम बैटरी की हेल्थ को भी मॉनिटर कर सकते हैं अगर इस डिवाइस को हम अपने बैटरी में कनेक्ट कर दें। तो आइए इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट है इसको मैंने अमेज़ोन से मंगाया है, टू फिफ्टी रुपीज़ में ये मुझे मिला है और कुछ इस तरह से पैकिंग में ये आया था। ये बबल रैप वगैरह इसमें प्रोटेक्शन के लिए दिए हुए थे। इसमें सामने की तरफ थ्री डिजिट्स प्रिंटेड है। ये दो स्क्रूज दिए गए हैं इसको माउंट करने के लिए और दो वायर्स हैं पतले, एक रेड है और एक रेड के साथ ब्लैक है। और इस वोल्ट मीटर की कैपेसिटी है 4.7 वोल्ट से 30 वोल्ट तक। आ, इसके बीच में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने वोल्ट को मॉनिटर करने के लिए। और चलिए इसको लगा करके देखते हैं। ये चार वोल्ट की बैटरी है मेरे पास, इसमें मैं इसको लगाता हूँ और देखता हूँ कि क्या डिजिट यह बताता है। ये जो रेड वाला है इसको मैं प्लस में कनेक्ट करूँगा और ब्लैक वाले को माइनस में। और इस बैटरी में भी हम एक बार इसको चेक कर लेते हैं कि क्या यह वोल्ट बताता है। आ, जैसा कि इस बैटरी में इसने कोई भी वोल्ट नहीं बताया था। आ, वैसे ही हम प्लस वाली साइड में रेड वाली को कनेक्ट करेंगे और माइनस वाली में ब्लैक को, और यहाँ पर कोई भी डिजिट शो नहीं हो रहा है। वही मैं मल्टीमीटर से आपको चेक करके बता देता हूँ।
ये देखिए यहाँ पर डिजिट्स हो रहा है 4.14 वोल्ट ये बता रहा है। और सेम वैसे ही मैं इस बैटरी को चेक करता हूँ तो यहाँ पर भी 4.31 वोल्ट शो हो रहा है। तो जैसा कि इसमें मेंशन था कि ये जो वोल्ट मीटर है ये 4.7 वोल्ट से 30 वोल्ट तक की वोल्ट को मेज़र कर सकता है। तो चलिए कार की बैटरी में जो कि 12 वोल्ट की होती है उसमें मैं इसको कनेक्ट करता हूँ और देखते हैं कि क्या डिजिट शो होते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने कार की बैटरी में इस वोल्ट मीटर को कनेक्ट किया हुआ है और यह अभी 12.7 वोल्ट बता रहा है। वैसे ही मैंने किया है, बहुत ही सिंपल है इसको इस्तेमाल करना। प्लस वाला जो प्लस वाला जो टर्मिनल है उसमें रेड वायर कनेक्ट होगा और जो रेड के साथ ब्लैक है वो माइनस में कनेक्ट होगा। तो अभी यह वोल्ट मीटर 12.7 वोल्ट बता रहा है। बैटरी की जो ओरिजिनल वोल्टेज कैपेसिटी यहाँ पर मेंशन है वो 12.79 वोल्ट है और जो लोड कैपेसिटी है वो 10.69 वोल्ट है। आ, ये जो सेकंड वाली वैल्यू होती है उसका मतलब ये होता है कि जब आप लोड देते हैं बैटरी पे या जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो ये 10.69 वोल्ट तक रहना चाहिए। एक हेल्दी बैटरी का ये है। और जैसे जैसे आपकी बैटरी पुरानी हो जाती है ये जो वैल्यू है सेकंड वाली जो वैल्यू है वो कम होती जाती है। तो अगर आपकी बैटरी में ऐसी कोई इशू आ रही है तो आप इसको लगा करके अपनी गाड़ी में आप यहाँ पर भी इसको लगा करके मॉनिटर कर सकते हैं। और बेसिकली जो बैटरी शॉप्स वाले होते हैं वो आपकी गाड़ी की बैटरी की हेल्थ को इसी तरीके से चेक करते हैं। ये जो आप सेकंड वाली वैल्यू देख रहे हैं 10.69 वोल्ट, ये जो है जब आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो ये इससे कम नहीं जाना चाहिए। अगर जा भी रहा है तो कुछ लिमिट तक जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे 10.69 वोल्ट लिखा है तो 9 वोल्ट चला गया, 8 वोल्ट चला गया। तो वो ऐसा करते हैं मल्टीमीटर से प्लस वाले और माइनस वाले पे कनेक्ट कर देते हैं वोल्ट की तरफ नोब को सेट करके, और जैसे ही गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो उसमें जो वैल्यू कम होती है वो उसको मेज़र करते हैं। दो तीन बार गाड़ी को चालू बंद चालू बंद करते हैं और देखते हैं कि ये जो वैल्यू है सेकंड वाली ये कितनी लो जा रही है, और उसी हिसाब से आपकी बैटरी की हेल्थ को वो चेक कर लेते हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, अगर आपकी गाड़ी की बैटरी पुरानी हो गई है तो आप उसमें भी इस वोल्ट मीटर को लगा करके बैटरी की हेल्थ को चेक कर सकते हैं, उसके वोल्ट को मॉनिटर कर सकते हैं। और इस वोल्ट मीटर का इस्तेमाल आप किसी भी तरह की बैटरी में कर सकते हैं, चाहे वो आपके घर की इन्वर्टर की बैटरी हो, कि वह चार्ज होने के बाद कितने वोल्ट पे स्टेबल रुक रहा है और ड्रेन कितने समय में हो रहा है, कितने समय लग रहे हैं उसको चार्ज होने में, क्योंकि वो जो वोल्ट होता है वो कम ज़्यादा होते रहता है। तो अगर आप इस वोल्ट मीटर को उसमें कनेक्ट करके रख देंगे तो आप बराबर उसके वोल्ट को मॉनिटर भी कर सकते हैं। और क्योंकि बैटरी जो होता है एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर होता है, अगर आप इन्वर्टर बैटरी की बात करें जो कि हमारे घरों में लगा होता है। कई बार होता है कि इन्वर्टर जो होता है बैटरी को ओवर चार्ज करने लगता है, तो उस केस में भी आप ये जो डिवाइस है काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। अगर आपके इन्वर्टर के ऊपर आपको डाउट हो रहा है कि वो बैटरी को ओवर चार्ज हो रहा है या बैटरी ज़्यादा हीट हो रही है, तो आप इस डिवाइस को लगा करके उस बैटरी को मॉनिटर कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह छोटी सी जानकारी थी इस वोल्ट मीटर के बारे में। इसको मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था दो सौ पचास रुपये में। अगर आप लेना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिएगा और कोई सवाल है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching.